Hello friend, welcome to Gyaan plus. UPPSC new vacancy 2023। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की नई वैकेंसी 2023 में जो आनी थी वो आ चुकी है। आर ओ आर ओ भर्ती का प्रक्रिया जो है वो प्रारंभ हो चुका है। जी हाँ, आपको कई दिनों से इंतज़ार था कि आर ओ ए आर ओ भर्ती का प्रक्रिया कब से प्रारंभ होने वाला है, विज्ञापन कब आएगा, इन सभी बिंदुओं पे मुहर लग चुकी है। 411 पदों के लिए आवेदन आज से शुरू हो चुका है। तो आप पहले सबसे पहले ओ टी आर करें और आवेदन को प्रारंभ करके अपना ओ टी आर पूरा कर लें। फिलहाल इस आर्टिकल में जो आया है, हम चलिए आप उस पर डिस्कस करते हैं और आपको बताते हैं कि क्या-क्या महत्वपूर्ण बिंदु हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आर ओ ए आर ओ के 411 पदों पर होगी भर्ती, आवेदन आज से प्रारंभ हो गया है। दो साल बाद आई भर्ती, वर्ष 2021 में साढ़े तीन सौ पदों पर किया गया था चयन। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं इस बार उससे लगभग 60 पद ज़्यादा आए हुए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं आवेदन करने और परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 9 नवंबर रखी गई है। यहाँ पे देख सकते हैं, डिटेल में आपको बता दें तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग समीक्षा अधिकारी आरओ, सहायक समीक्षा अधिकारी एआरओ के 411 पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसके लिए 9 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। आवेदन दो साल बाद यह भर्ती करने जा, जा रहा है। इससे पूर्व वर्ष 2021 में इस भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था, जिसके तहत साढ़े तीन सौ पदों पर अभ्यर्थियों को चयनित घोषित किया गया था। वर्ष 2022 में इस भर्ती का कोई विज्ञापन नहीं आया था। आयोग सोमवार को आर ओ आर ओ परीक्षा 2023 का विस्तृत विज्ञापन जारी कर देगा। जी हाँ दोस्तों, भर्ती के लिए 21 से 40 वर्ष आयु रखी गई है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, वर्ग के अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकेंगे। ऑनलाइन आवेदन ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि, ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 9 नवंबर 2023 निर्धारित की गई है। कुछ दिनों पहले ही आयोग ने यह सूचना जारी की थी कि आर ओ आर ओ के एक सौ इक्यासी पदों पर भर्ती के लिए अक्टूबर के पहले सप्ताह में विज्ञापन प्रस्तावित है, लेकिन आयोग की ओर से जारी संक्षिप्त विज्ञापन में पदों की संख्या में वृद्धि करके 411 उसे कर दिया गया है। पदों की संख्या बढ़ने से अभ्यर्थियों के लिए अवसर भी बढ़ गए हैं। आर ओ आर ओ में भर्ती के लिए लाखों की संख्या में अभ्यर्थी आवेदन करते हैं, लेकिन ओ टी आर करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या अभी भी कम है। ऐसे में ओ टी आर न कराने वाले अभ्यर्थी इस भर्ती के आवेदन से भी वंचित हो सकते हैं। आयोग के सचिव के अनुसार अभ्यर्थियों के आवेदन करने से पूर्व ओ टी आर नंबर प्राप्त करना अनिवार्य है। परीक्षा से संबंधित ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया, शुल्क जमा करने की प्रक्रिया जात प्रमाण पत्रों का प्रोफार्मा प्रारंभिक एवं आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा के विषय, पाठ्यक्रम, आरक्षण एवं आयु सीमा जो छूट के संबंध में निर्धारित महत्वपूर्ण निर्देश आज सोमवार को जारी करने वाले विस्तृत विज्ञापन में उपलब्ध होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज जो विज्ञापन यूपी ट्रिपल सॉरी UPPSC जारी करेगा उसमें सभी बिंदुओं पे विस्तार से आपको चर्चा देखने को मिलेगी कि इसका विषय और पाठ्यक्रम होने वाला क्या है, आरक्षण से संबंधित क्या नियम है, क्या आयु सीमा में कोई छूट दिया गया है या फिर जात प्रमाण पत्र आवेदन शुल्क कितना लगने वाला है, प्रोफार्मा क्या होगा, मुख्य परीक्षा के लिए क्या रणनीति होगी, क्या सिलेबस होगा, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पे जो डिटेल से सूचना आएगी वो आज आने वाली नोटिफिकेशन में आपको दिख जाएगी। तो ये थी इससे संबंधित अपडेट। अगर हम इसके एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम बताया जा रहा है कि फरवरी के पहले वीक में होगा। जी हाँ दोस्तों, फरवरी के पहले वीक में एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप समझ लीजिए आपके पास नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी साढ़े तीन महीने का समय है लगभग। उसी में आपको कोर्स ख़त्म करना होगा, सिलेबस पूरा अच्छे से पढ़ना होगा और वहीं मॉक टेस्ट और रिवीजन पे ध्यान देना होगा, जिसके लिए समय ज़्यादा नहीं बचा हुआ है क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा लंबा है। तो ये थी आर ओ आर ओ भर्ती से संबंधित नई अपडेट। मिलते हैं जब एक नई वीडियो के साथ नई अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।